गुड मोर्निंग वीडिया ठी मित्रों अगाउना अंखमा आपड़े पेल्लो पात दयालू सिकारी भने गया तो टेशूं अतु एक कहानी हती और हले आपड़े एक जगट एक लोग कवीता भने शूं तो एक जगट एक लोग आ कावियन प्रकर्शूं आवे कि कवीता तो आ एक कवीता छे तो आ कवीता मास्नों कही हुँ छे के आपड़े पाठ पर पठी समझे के एक जगट एक लोग एक जगट एटले के दुनिया संसार अने एक लोग एटले पंठाई के दुनिया मा रहिवावारा प्रानी हो तो आहीं कही हुँ छे के एक दुनिया छे दुनिया आपने बद्धाय साथे हरी मरीने रहीवुँ जई आपने एकज सूर्य मर्यों छे एकज चंद्रों छे अने आपने एकज धर्टी पर रहीवानु छे अने आपने भेटबाव राखे चे तो आपने आपने भेटबाव बूर करीने बद्धाय साखे मरीने समन प्राखी और प् दुनिया मां बद्धा सांथे नियाएक करिये अने बद्धाने प्रगति थाई अने आखी दुनिया मां आपनु नाम रोशन थाईटो एवु काम करवानों छे तहीं यां एक जगट एक लोग तेनु चित्रा प्रुचर चित्रमासों देखाई तमने एक पडवत छे एक सूरिय देखाई थे एक चान देखाई थे देखाई थे ने तियार पची वे वे धर्मों थे पांतो धर्मों पांने एक जगट एक लोग सबका है एक मान एक चंत्रा एक सूरिय एक भूमी आसमान तो अहीं सु कही हुचे के एक जगट जगट एकले के डुनिया जगट एकले के डुनिया संसार तो पज़ी लोक लोक एकले के तेनु पंठसे के विश्वर आ डुनिया मा रही वावारा मानस सबका है एक मान मान एकले सुन से थाई के आडर के संमान तो यहां पर यह एक पूरी दुनिया एक ही है संसर की एक ही है और इस दुनिया में रहने वाले सभी लोग एक जैसे सन्मान के हकडा है यानि कि सबको एक जैसे ही मान मिलना चाहिए एक चंद्र, एक सुर्य, एक भूमी, आस्मा तो एक चंद्र, चंद्र यानि की चांद, सुड्य यानि की सूरज और भूमी, भूमी यानि की क्या होगा, जमीन या धर्टी तो यहाँ पर क्या कह गया है, कि आकास में एक ही चंद्र है आकास में एक ही सुड्य है, एक ही भूमी पर हम रहते है तो कभी क्या कहते है कि ये पूरी दुनिया एक ही है इस दुनिया में रहने वाले सभी लोग एक जैसे है और सबको एक जैसा सम्मान मिल्मान यानि की सम्मान तो एक जैसा सम्मान मिलना चाहिए राट में एक ही चंद्रमा डिखता है संसार में अपनी चांद नी फेलाता है चंद्रमा दिन ने एक ही सुरिया होटा है वो सारे संसार को प्रकासित करता है एटले के एक सुरिया होई छे जे आखी दुनिया ने प्रकासित करे छे हम सब एक ही धर्टी पर रहते हैं तो आपने बदा एक धर्टी पर रहिये छे और एक ही आस्मान के निचे रहते हैं तो एक आकासने निचे आपने बदाय रहिये छे आगर झे एक तेज एक हवा एक ही पानी जीवन है सुखडुक की एक कहानी एक देह एक रक्त एक अस्ति एक प्रान एक जगट एक लोग तो आगे क्या कहा है एक टेज तेज यानि क्या होगा यह प्रकास यह जो टेज है उसका अट क्या होगा प्रकास तो एक ही प्रकास है हवा तो हमें जो मिलती है तो हवा भी एक जैसी है और पानी हम सब को जो पानी मिलता है वो भी एक जैसा ही मिलता है जीवन है सुखरूप की एक कहान है, यानि कि हमारा जीवन में जो भी सुख डूख मिलता है, तो एक जैसा ही मिलता है, सब लोगों को एक जैसा ही सुख और डूख मिलता है, यानि कभी क्या कहते हैं, हमें मिलने वाले प्रकास, हवा, पानी, एक ही है, हम सब के जीवन में सुख डूख भी एक जैसे है एक डेह, एक रक्त, एक अस्ती, एक प्रांग तो एक डेह, डेह यानि क्या होगा? डेह यानि की हमारा सरीर क्या होगा? हमारा सरीर तो डेह यानि सरीर, रक्त, रक्त यानि क्या होगा? रक्त यानि की खून या लहू आपनु जेन लोही ओई चे तो तेने के बाई रक्त यानि की खून या लहू एक अस्थी अस्थी एटले के सुधाई हड़ी हड़ी एटले के आपना हा सरीर माझे हड़ी का ओवेला चे तो तेने के बाई अस्थी एटले के हड़ी और एक प्रान, प्रान एटले के आपरा आपरो प्रान, क्या आपरो जीव तो अहीं कईसनु कहे छे आपरो एकज सर्खु डे हे टले के आपरो एकज सर्खु सरील छे आपने बद्धानु लोही पन एककज सर्खू छे, सर्खू छे ने के कोईनु कारू, कोईनु भूरू येव छे, नईने बद्धानु एककज समान लाल रंगनु बद्धानु लोही होई छे, अने सरी नी जे बनावाट होई छे, तो बद्धाना सरी नी बनावाट सर्खिज ह प्रवडागे संत éसार मटती सबसे दर दो तो सबसेरगे सब्साधार के क्ली टवसे ब में 9. सरीन की बनावत भी एक जैसी है और हमारे सरीन में जो हड़िया होती है वो भी एक जैसी बनावत की होती है हमारे प्रान भी एक जैसे है एक जगट एक लोग एक ही दुनिया है और दुनिया में रहने वाले लोग भी एक जैसे ही है आगे हर्स भरे गाए हम राग सुहाने सम्टा और मम्टा के गीत तराने घर घर में गुंज रहा निस्दिन यम धूरगान एक जगट एक लोग तो यहाँ पे कौन सा सब्ड़ा पहले हर्स हर्स यानि क्या होगा हर्स यानि की आनन्द हर्स यानिकी आनन हर्स बरे गाए हम राग सुहना राग येटले के गीत राख क्या आठ होगा गीत और सुहना यानिकी सुन्दर तो यहाँ पर कभी क्या कहते हैं कि हमारा हर्स यानिकी आनन राग यानिकी गीत और सुहना यानिकी सुन्दर तो हम आनन्डित होकर सुन्दर राग गाए हम यानिकी आनन्ड से हम सुन्दर गीत गाए सम्टा और मम्टा के गीत तराने सम्टा यानिकी समान्टा यानिकी समान्टा यानिकी समान्टा यानिकी समान्टा यानिकी समान्टा यानिकी समान्टा गीत गावान होई छे तो तेने केवाई गीत तरान तो कभी सु कहे छे आपने आननदी थाइने सुन्दर गीत गाईए आपने समान्टा और परसपर प्रेम ना गीतो गाईए समान्टा और पारस पर प्रैम के गीत गाई गर्गर में गुंज रहा निस दिन या मधुरगान तो घर में गुंज रहा है तो धरे एक घरोमा गवाइर रहो छे गुंजी रहो छे निस दिन 40 दिन अब्ले के मीठा तो कभीस म було गहाँ छे कि आपना डिवोस राट आपना डरेक ना घर्व गर्व मा ये गीट गुंचतू रहे कि एक जगट एक लोग एक लोग यानि कि हमारे घर्व में हमेशा नीश दिन यानि कि दिन और राट में यही मधूर गेटी है यानि कि यही मिठागी हमारे गर्गर में गाता रहे हम कि कौन सा गेट के एक जगट एक लोग हम एक ही जगट के हैं और एक ही प्रकार के लोग है तो एक जगट के लोग है और एक ही लोग के निवासी है आगे है राष्ट्रो में एक्य यही कर्म हमारा प्रगती न्याय मानवता धर्म हमारा तो राष्ट्र राष्ट्र एटले सुथाई राष्ट्र एटले के डेस सुथाई डेस एक्य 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 एक आपड़ा डिस माँ एकतानी भवना फेलाववानी छे एज आपड़ू सवती मोटू कर्तवियर छे प्रगती न्याई मानवता प्रगती एटले सु ठाए का आपड़े जब प्रगती करवानी उन्नटी के विकास ठाए प्रगती एटले के उन्नटी के विकास अने न्याई सर्खिय बद्धा साथे प्रगती करे विकास करे औने बद्धा अने साथेज नियाई मरे आपड़ो धर्म होग जुईए तो कभी सु कहे छे संसाना सवर देशो मा एकतानी फाउना फेला में ये ज़ा आपड़ा सवनु मुट्टु कर्ट व्योग गनी सकाई आपड़े बद्धा हरी मरीने प्रगती करिये बद्धा ने नियाई मरे औने मानवतानु रक्षन करिये ज़ा आपड़ो धर्म छे तो आपड़ो धर्म कैयो होग शके बद्धा हरी मरीने रहे बद्धा ने नियाई मरे औने मानवतानु रक्षन करू ये ज़ा आपड़ो धर् हिल मिल के लहराये विश्व सांटी का निशान हिल मिल के एटले सों के मिल जूल का बड़ाय सांथे मरीने विश्व सांटी का एटले के विश्व आखी दुन्यानी सांटी मा तेनु निशान निशान एटले के चिन्ह के जन्दा तहाप्रे बद्धा ए सांते हरी मरीने आखा विष्वों मा सांती बनावी रहे तो तेनु प्रोटिक आपडे हवामा स्वरकावानू छे तो कभी सुन कहे छे आपने सोवे हरी मरी ने विश्व मा सांती बनी रहे तो तेना प्रतिक मा ते आपने भजने हम्मेसा हवा मा फ़रका वनों छे अना आपने आपने पोटानी एकता सिद्ध करवानी छे तो कभी क्या कहते है कि संसार के सभी राष्टों में एकता का भाव लाना यही हमारा सबसे बड़ा कर्टव्य है हम सब मिल जूल कर प्रगटी करे सब के साथ म्याई हो मानवटा की रक्षा हो यही हमारा धर्म होना चाहिए और हम सब मिल जूल कर विश्वाशांटी के निशान याने की जंडे को विश्वाशांटी के जंडे को हवा में लहरा है और इस तर अपनी एकता साभीत करे एक जगट एक लोग तो यहां पर कभी ने क्या कहा है क्या क्या एक है तो यह संसार एक है बाद में क्या एक है कि यह सुष्टी एक ही है हम जो लोग है मान भी है तो वो भी एक जैसे ही है और सब को एक समान मान यानि की समान तो यह सब को एक समान आडर और समान मिलना चाहिए इस आस्मान में रात को जो चंद्रो खेलता है दो चंद्रो दी एक ही हो और वो अपनी चांदनी फेलाता है दीन में एक ही सुरिया है और वो सुरिया सारे संसार को प्रकासिट करता है हम सब एक ही धर्टी पर रहते हैं और एक ही आस्मान के नीचे रहते हैं एक ही टेज है यानि की एक ही प्रकास है हमें मिलता है एक जैसा ही हमें हवा मिलती है एक जैसा ही पानी सबको मिलता है और सबके जीवन का सुख डुक है वो भी एक समान ही है हमारा सरीर भी एक जैसा ही एक जैसा है न सबको सबका जीवन हमारा सरीर की जो रचना है यानि की सरीर तो हमारा सरीर की रचना है वो भी एक जैसी है सबका खुन वो भी एक ही रंका है सबकी अस्तिया यानि की हडिया तो सबके सरीर की जो हडिया होते है वो भी एक समान ही है औ वो भी एक समन है आगे वो कभी क्या कहते है कि हम आनन्दिद होकर सुन्दर गीत गाए और समन्ता और पारस्परिक प्रयमू के गीत गाए हम दिन राट या मदूर गीत यानिकि मिठा गीत गाना है और हर घर में घुंचता रहे यह गीत यानि कि राट दिन हर घर में यह गीत घुंचता रहे कि एक जगट एक लोग आगे कभी क्या कहता है कि संसार में सबी राष्टों में एकता का भाव लाना और सब में सब प्रगटि करे सब को न्याय मिले और मानवता की रक्षा करना यही धर्म वर्टा है हमारा और सब किल मिल कर यानि कि मिल जुल कर हम विश्व सांती का जंदा लहरा है हवा में लहराना है और इस तरह हम अपनी एकता को साबीट कर सकते हैं तो इस कावियो एक जगट एक लोग कावियो का जो सब्डाथ है तो वो आपको नौट बुक में लिखना है अभी यहाँ पर अभ्यास है तो अभ्यास की हम समझूदी लेंगे तो पहला प्रस्न है निम्नलिखी प्रस्नों के उत्तर डिजिए प्रस्न नमबर एक एक जगट एक लोग एसा कवी ने क्यों कहा है कवी क्यों कहते है क्यूंकि यह संसार एक ही है एक ही चंद्रमा सारे संसार में अपनी चांदनी फिलाता है एक ही सुरिय सारे संसार को प्रकासिट करता है दुनिया के सभी लोग एक ही धर्टी पर रहते हैं और एक ही आस्मान के नीचे रहते हैं इस प्रकार हमारी प्रकुरूड के तट्वा हम सब के लिए एक ही है यानि कि एक ही चंद्र है एक ही सूरिया है एक ही धर्टी है एक ही आस्मान है और दुनिया भी है एक ही है इसलिए कभी ने कहा है कि एक जगत एक लोग दूसरा प्रस्न है एक रक्त का अर्थ समझाए एक रक्त यानि क्या कहा मैंने आपको रक्त यानि की खुन खुन एदल आपड़े गुजराटी मां कही है के लोई तो खुन के रख्त लहू तो मनुस्य चाहे किसी भी देश जाती और धर्म का हो उसके रंग रख्त का रंग लाल ही होता है एदले के आपड़े कोई पन मनुस्य होई तो मनुस्य चाहे किसी भी देश जाती और धर्म का हो उसके रक्त का रंग लाल ही होता है रक्त में रक्त के रंकी समान्टा ते यह सावी थोटा है कि मनुष्य जाती एक ही हेडले के आख्यार मनुष्य नी जाती एक चे भले आपड़ा रंग रूप अलग-अलग होई पर तो एमा वहिटू लोई एक च होई छे हमारा धर्म क्या होना चाहिए तो हमें सिखाना कि हमारा धर्म क्या होना चाहिए तो सब की प्रगटी हो सब को न्याय मिले और मानुवता की रक्षा हो तो यही धर्म हमारा होना चाहिए क्या होना चाहिए सब की प्रगटी हो, सब को न्याई मिले और मानवता की रक्षा हो यही हमारा धर्म होना चाहिए आगे है चोठा प्रस्ना, हमारा जीवन सुख डुकी एक कहानी ऐसा कभी ने क्यों कहा है? आपको पटा है ना, कि सभी मनुस्त्र के जीवन में कभी सुख के आते है सुख के दिन आते है, तो कभी डुक के दिन आते है किसी का जीवन न सुखी होता है, न डुकी जीवन में बारी बारी से सुख डुक आते रहते है इसलिए कभी ने कहा है कि हमारा जीवन एक सुख डूख की कहानी है तो हमारे जीवन में कभी सुख आएगा कभी डूख आएगा और सबके जीवन में सुख डूख आता ही रहता है इसलिए कभी कहते है कि हमारा जीवन एक सुख डूख की कहानी है अब ये प्रस्ण नमबर डो है वो मुझे सोर में पर ये ता आपको सिप पढ़ना है सुर्य, सुख, डूख, रक्त, अस्ति, प्रान, गाए, गुंज, हर्ज, एक्य, कर्म, प्रगटी, लहराय और विश्व सांटी तो प्रस्ण नमबर टीन क्या है उदाहां के अनुशा निदेशित वान से सुरू होने वाले सब्ड़ बनाए ये ता आपको सब्ड़ बनाने का है कौसे कवा, कमल, कागज, कौशल है न लिखा तो वैसे ही कौन-कौन से सब्ड़ आएंगे तो गह से गनेश, गमला, गज, गीग, आपको जो भी सब्ड़ लिखना है वो लिख सकते हो गह, गह से कौन सा आएगा, गर, गडी, घंटा, गटना, गटना, वो सब्ड़ गह से है अबी चो, तो चो से कौन सा आएगा, चरखा, चम्मा, चम्चा, चरन, चटाई, पे सब्ड़ आठा है वो तो आपको आठा ही है, म, म से महल, मकान, मखन, मोर, इसा आएगा न अभी यहांपर है सब्ड़ सानी, यानी कि, क्या है सब्ड़ सानी में के हमारे डेस में बहुट साड़ेट धर्म है लेके आपना डेस में घणा बड़ा धर्म होई छे काया गया धर्म तो आपने कहिए के हिंडू, मुस्लिम, सीथ, पछी, ख्रिस्ती, पार्सी, बड़ा बने तो घणा बड़ा धर्मना लोग रहे छे तो बद्धानू जे धर्मक होई तो पवित्र पुस्तक धर्मक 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 के बाईबी लेले ख्रिष्टि लोकनु धर्मा ग्रान। तो बीजु सुम आवसे अपने खबर छे तो आतले छे पार्सी सुन छे पार्सी तो पार्सी कोनु आवे पार्सी लोको नुह एट्रटे अग्नेनी फुझा करता होई छे बराबार त्यार पाची छे महाभारत आतले महाभारत तो महाभारत कोनु छे धर्मा ग्रान्ट तो हिंडु लोकनु धर्मा ग्रान्ट छे महाभारत त्यार पाची आहीं छे मंडिर तो हिंडु लोको पुझा करवा माटे क्या जाए तो मंडिर आचे हिंडु धर्मा हिंडु भराबर त्यार पाची या लोकनु थित धर्म शेकर धर्म सिंनासि एक घर्म शेख है तर बचिख है रामायन इने पन हिंडु सेके मुशल मारार्मिक अदेक करई,眮bnत ग्रांट. टार पज़िए आठले कई हो छे? टार पज़िए आठे मुस्तलिम धर्म, बरबर मुस्तलिम धर्म आठले छे अव्रेश्ता धर्म तो विध्याथी मेतरो हवे पज़िए आपरे, चुटैं बाठी मा लखी सुम